क्रिकेट दीवाने हो जाएं तैयार, क्योंकि जिसका था इंतजार आ गया वो शाहकार। दो घंटे बाद होगी चौकों छक्कों की बरसात। शायकीन क्रिकेट का जोश व जज्बा भी दीदनी है। शायकीन क्रिकेट का जोश व जज्बा है, इसके साथ साथ स्टेडियम आमद जारी है, लेकिन मास्क पहनना ज़रूरी है। जब भी आप स्टेडियम आएँ तो मास्क अपने साथ ज़रूर लेके आएँ और ना सिर्फ लेके आएँ बल्कि मास्क ज़रूर पहने। समाजी फासला भी बरकरार रखना होगा। मेगा इवेंट की इफ्तिताही तकरीब शाम पौने सात बजे नशर की जाएगी। P S L का पहला मुकाबला कराची किंग्स और क्वेटा ग्लैडिएटर्स के साथ होगा।
दिफाई चैंपियन का एजाज़ बाबर आजम, इमाद वसीम और शर्जील Khan पर मान है, जबकि कोलिन इंग्रम और बॉलर मोहम्मद आमिर मैच का पांसा पलटने की सलाहियत रखते हैं। क्वेटा ग्लैडिएटर्स का तगड़ा स्क्वाड है जो कि सरफराज अहमद की क़यादत में मैदान में उतरेगा। क्रिस गेल हरीफ बॉलर्स के लिए ख़तरे की बड़ी घंटी बजा सकते हैं। आपको बताएं कि मोहम्मद हसनैन ऑलराउंडर मोहम्मद नवाज अहम खिलाड़ी हैं। क्वेटा और कराची का मैच आखिरी पांच मुकाबलों में ग्लैडिएटर्स का पल्ला भारी रहा और वो तीन बार फातेह करार पाई। तो पाकिस्तान सुपर लीग का मेला आज से शुरू है। कुछ देर में इफ्तिताही तकरीब का आगाज़ हो जाएगा। आज क्वेटा और कराची की टीमें इफ्तिताही मैच खेलेंगी और इस वक्त स्टेडियम की क्या सूरत हाल है ये जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे इबादुल्लाह Khan से। जी बात बताइएगा।
जी बिल्कुल सही कहा आपने, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो चुकी हैं और नेशनल स्टेडियम के दरवाजे खुल चुके हैं। आज पाकिस्तान सुपर लीग सिक्स का इफ्तिताही मैच कराची किंग्स और क्वेटा ग्लेडिएटर्स के दरमियान खेला जाएगा, लेकिन उससे पहले इफ्तिताही तकरीब नशर की जाएगी टेलीविज़न के ऊपर और जो नेशनल स्टेडियम में बैठे होंगे उनके लिए बड़ी स्क्रीन का इंतज़ाम है। आज के मैच के बारे में बात करते हैं। आज इफ्तिताही मैच है कराची किंग्स और क्वेटा ग्लेडिएटर्स के दरमियान, तो क्या कहेंगे, कौन जीतेगा?
कराची किंग इंशाअल्लाह आज क्वेटा ग्लैडिएटर को हरा देगी और एक्साइटेड होगा।
ऐसी क्या ख़ास बात है कराची किंग में जो क्वेटा को हरा दे?
देखें, कराची किंग में पहले तो उनको अपना होम क्राउड मिल रहा है और ये बहुत बड़ी बात होती है, एडवांटेज होता है किसी भी टीम के लिए। और उनमें प्लेयर्स भी अच्छे हैं, मोहम्मद आमिर जैसे और अमाद वसीम लीड कर रहे हैं जो नहायत ही अच्छे ऑलराउंडर हैं।
भाई ये तो कराची के साथ हैं, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं और कौन जीतने वाला है?
इंशाअल्लाह आज क्वेटा ग्लैडिएटर कराची किंग्स को बहुत बुरी तरह हराने वाला है।
ये एक इमरान Khan इंक्लोजर्स है और यहाँ से लोग बड़ी तलाशी के बाद, अपनी शनाख्त करने के बाद जो उनको टिकट्स मिले हैं वो यहाँ पर वेरीफाई होने के बाद उनको अंदर स्टेडियम में दाखिले की इजाज़त होगी। छः बजकर पैंतालीस मिनट के ऊपर इफ्तिताही तकरीब का आगाज़ होगा, जबकि आठ बजे क्वेटा ग्लेडिएटर्स और कराची किंग्स के दरमियान सनसनीखेज़ मुकाबला शुरू होगा। जी।
आपको बताएं कि महदूद तादाद में शायकीन क्रिकेट मैच देखने के लिए स्टेडियम पहुंच रहे हैं। हमारी नुमाइंदा Saleha Feroz Khan भी वहां मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। Saleha, आप बताइएगा, ये वो खुशकिस्मत हैं जो कि टिकट हासिल करने में कामयाब रहे हैं, यहाँ पर पहुँच रहे हैं, इनके क्या तासुरात हैं और क्या माहौल है?
जी, माहौल तो बहुत ही ज़्यादा पुरजोश है, रौनकें बिखरी हुई है। इबादुल्लाह ने आपको नेशनल स्टेडियम के अंदर की सूरत हाल बताई, लेकिन बाहर भी नेशनल स्टेडियम के कुछ कम रौनकें मौजूद नहीं है। चाचा की टीम पहुंची हुई है, पाकिस्तानी चार्ली यहाँ पर पहुँचे। ये वो लोग हैं जिनको टिकट्स मिल चुके हैं और हर साल की तरह इस बार भी ये पी एस एल को सपोर्ट करने के लिए आए हैं, ना कि सिर्फ कराची शहर से बल्कि मुख्तलिफ शहरों से आए हुए हैं। कुछ लाहौर से आए हुए हैं, कुछ सूबा सरहद से आए हुए हैं। यहाँ पर हमारे साथ चार्ली भी मौजूद है। सबसे पहले चार्ली से बात करेंगे जिन्होंने हाथ में कुछ कार्ड्स लिए हुए हैं। कैमरामैन ज़ियाउर रहमान दिखाएंगे, जिस पर लिखा हुआ है I love P S L heroes, I love Pakistan. और इसके अलावा जो है इन्होंने आर्मी को भी, आर्मी से भी मोहब्बत का इजहार किया है। कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं?
मैं Charlie Charlie Chaplin, I support P S L. मैं पूरे P S L को सपोर्ट कर रहा हूं और पाकिस्तान को सपोर्ट करने आया हूं।
पूरे P S L को सपोर्ट कर रहे हैं, पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं। चाचा से भी हम बात कर लेंगे। आप लाहौर से आए हैं, कौन सी टीम को सपोर्ट करेंगे?
जी, मैं चाचा पाकिस्तानी हूँ। मैं दुनिया क्रिकेट के जो सबसे बड़ा ब्रांड है पाकिस्तान सुपर लीग, उसको एंजॉय करने के लिए आया हूँ। यहाँ पे भंगड़े डालने के लिए आया हूँ। और आज की जो टीम है मेरी वो कराची किंग होगी, लेकिन ओवरऑल हम पाकिस्तान सुपर लीग को सपोर्ट करते हैं।
तो कुछ भंगड़ा तो डाल के दिखाएं।
जीवे जीवे पाकिस्तान, प्यारा प्यारा पाकिस्तान, आज का तारा पाकिस्तान।
जी, आपने अब यहाँ पर साबित हो चुका है कि नेशनल स्टेडियम के बाहर भी शायकीन आए हुए भंगड़े डालने, पी एस एल को सपोर्ट कर रहे हैं। साथ ही साथ कराची किंग का फ्लैग हमें नज़र आ रहा है, पाकिस्तान के झंडे हमें नज़र आ रहे हैं। ना कि सिर्फ पाकिस्तान के झंडे नज़र आ रहे हैं बल्कि पाकिस्तान के रंगों से मज़य्यन यहाँ पर लिबास भी ज़ेब तन किए गए हैं। तो कराची में पी एस एल की रौनकें भरपूर तरीके से बिखर गई हैं। कोई कराची किंग्स की सपोर्ट में है तो कोई क्वेटा ग्लेडिएटर की सपोर्ट में है, लेकिन यहाँ पर कराची की किंग की सपोर्ट में ज़्यादा शायकीन हमें मिले। जिनको टिकट्स मिल गए हैं वो तो खुशकिस्मत है और वो स्टेडियम के अंदर जो है वो पहुंच गए हैं और अब इंतज़ार कर रहे हैं कि
यकीनन यहाँ पे जो लोग मौजूद हैं Saleha, वो खुशकिस्मत हैं, इंजॉय भी किया जा रहा है। लेकिन हम देख ही रहे हैं कि आपने तो मास्क लगाया हुआ है, लेकिन यहाँ पे कोरोना एस ओ पीज़ का किस हद तक ख्याल रखा जा रहा है, ये भी बताइए ज़रा।
हाँ जी, यहाँ पर ज़रा मैं अफसोस का इजहार करूँगी, जो मनाजिर मैंने देखे यहाँ पर, तो यहाँ पर एस ओ पीज़ को फॉलो करते हुए कुछ बहुत ही कम लोग नज़र आ रहे हैं, जबकि ये तो पॉलिसी में शामिल था कि एस ओ पीज़ को फॉलो किया जाएगा, सख्त से सख्त अमल दरामद करना होगा और करवाया भी जाएगा। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने मास्क भी नहीं पहना हुआ है, यहाँ पर समाजी फासले का भी ख्याल नहीं किया जा रहा। नेशनल स्टेडियम के बाहर की तो सूरत हाल ये है कि लोग एस ओ पीज़ को फॉलो नहीं कर रहे, लेकिन यकीनी तौर से उम्मीद करते हैं कि स्टेडियम के अंदर जो शायकीन होंगे वो एस ओ पीज़ को फॉलो करेंगे और एस ओ पीज़ को फॉलो करना भी ज़रूरी है। पी एस एल की रंगीनियाँ अपनी जगह, लेकिन सेहत तो नेमत है, सेहत से बढ़ के कुछ नहीं। तो यहाँ पर जो कुछ शहरी हैं जिन्होंने मास्क पहना हुआ है, उन्होंने भी यही शिकवा किया कि हमने तो मास्क पहना हुआ है, लेकिन दीगर शहरियों को भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि एस ओ पीज़ को फॉलो किया जाए। लेकिन पी एस एल की रंगीनियाँ तो अभी शुरू हुई हैं, सात मार्च तक ये रंगीनियाँ यूँ ही बरकरार रहेंगी। लिहाजा शहरी जो है उम्मीद तो करते हैं कि शहरी जो है इस एस ओ पीज़ को समझेंगे और इस पर अमल दरामद भी करेंगे।
अभी जो हमने कुछ यहाँ पर चाचाओं की टीम को देखा, इन्होंने तो मास्क नहीं पहना हुआ था, लेकिन यह है कि ये P S L की रंगीनियाँ जब तक बरकरार रहेंगी, शायकीन का जोश तो देखने को मिलता ही रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पर शायकीन क्रिकेट का ये भी कहना है कि सात मार्च तक P S L की सपोर्ट में आते रहेंगे, सपोर्ट करते रहेंगे। क्रिकेट की बहाली ना कि सिर्फ पाकिस्तान के लिए जो है वो फ़ख्र की बात है, बल्कि जो इंटरनेशनल ममालिक से यहाँ पर क्रिकेटर्स आए।
यकीनन क्रिकेट की बहाली हुई है। कोरोना ने जिस तरह से ना सिर्फ हमारे मुल्क को बल्कि पूरी दुनिया को इफेक्ट किया था, उसके बाद खुशी के कुछ लम्हात हैं जिसको खूब सेलिब्रेट किया जाएगा। बहुत शुक्रिया Saleha, आप अपडेट कर रही थी। कराची के शहरी अपनी टीम को सपोर्ट करने मैदान में आ गए हैं। कहा कि कराची किंग्स ही छठे एडिशन की फातेह होगी।
शायकीन क्रिकेट इंतजामात से भी मुतमईन दिखाई दिए। मजीद उनका क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं।
फर्स्ट टाइम मैच देखने आई हूँ, लेकिन मैं एंजॉय कर रही हूँ। थोड़ा सा हेक्टिक हो रहे थे यहाँ पहुँचने तक, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गए हैं। और मैं कराची किंग्स को सपोर्ट कर रही हूँ क्योंकि इमाद वसीम मेरे फेवरेट प्लेयर हैं।
अभी तक तो जो भी इंतजाम हुए हैं उससे हम बहुत ज़्यादा मुतमईन हैं। हमें कोई पे कोई ट्रैफिक जैम भी नहीं मिला, इजीली यहाँ पे आ भी गए। मैं कराची हूँ, इसकी वजह ये एक तो ये है कि कराची है, हमारा सिटी भी है, दूसरा कि लास्ट टाइम का विनर भी है।
थिंग्स बेहतर नज़र आ रही हैं खासी। हम लोग जब आए तो बाहर में गाइड किया लोगों ने, यहाँ पर इंतज़ाम भी अच्छा नज़र आ रहा है सर।
इंतज़ामात बहुत अच्छे हैं और हम सब बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं और I hope कि इंशाल्लाह आगे भी अच्छा होगा। कराची किंग्स, क्योंकि हम कराची से हैं <laughs> इसलिए कराची।
नहीं, इस बार अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह काफ़ी बेटरमेंट लगी मुझे और काफ़ी लोगों के लिए सहूलत है और आने में भी इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई यहाँ तक। Obviously who else, Karachi Kings, we are Karachi है, so die hard Karachi fans.
Quetta Gladiators के मेंटोर सर विवियन रिचर्ड्स ने टीम के लिए वीडियो पैगाम जारी कर दिया। कहते हैं कि कोविड की वजह से ग्लैडिएटर्स का हिस्सा ना बनने पर अफसोस है।
ये भी कहा कि क्वेटा ग्लैडिएटर्स बहुत अच्छी टीम है, खिलाड़ियों से अच्छी कारकर्दगी की उम्मीद है।
I'm extremely sorry that I won't be with you this year. As we all know exactly what's going on around the world, it's uh, the COVID nineteen is creating havoc in every country. And uh, as, as I said before, I'm very, very disappointed. As you guys know, you know how passionate I am about uh, the P S L and also uh, the team which I represent, the Quetta Gladiators. The best that I can do from where I'm at at this point is to wish you guys the very best of luck.